नमस्कार, हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी rose plant पर कौन सा fertilizer डालने से फूल आता है। मेरे पास जो rose plant है सब में फूल में भरा रहता है, तो मैं कौन सा fertilizer यूज़ करती हूँ जो फूल आता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये जो rose plant देख रहे हैं ये बहुत बड़ा बड़ा फूल आ रहा है। तो इतना बड़ा फूल आने के पीछे मेरा fertilizer ही है। मैं जो fertilizer देती हूँ वो organic fertilizer है। देखिए फूल कितना बड़ा है, पूरा हाथ भर जा रहा है। मैं तो organic fertilizer यूज़ करती हूँ, केमिकल यूज़ मैं नहीं करती हूँ। केमिकल यूज़ करने से पौधा का लाइफ कम हो जाता है, पौधा अच्छा नहीं रहता है। तो देखिए ये वाला प्लांट को देखने से ही आपको पता चलेगा, छोटा-छोटा कलिया से पूरा पौधा भरा हुआ है। Organic मिक्स fertilizer मैं यूज़ करती हूँ, तो महीना में एक बार, 20 तारीख का डेट है आज, तो 20 तारीख को ही मैं fertilizer डालती हूँ, हर महीने का 20 तारीख को। तो एक दिन आप रूटीन बना लीजिए और वही दिन में डालिए, एक महीना में एक दिन। मिक्स fertilizer छोड़ के भी जो लिक्विड fertilizer होता है वो तो मैं बीच-बीच में डालते रहती हूँ, आप लोग उनको दिखाते रहती हूँ। उसमें आपका आएगा ऑनियंस पील fertilizer, सरसों खली का लिक्विड fertilizer, फिर सब्जियों का सड़ा हुआ लिक्विड fertilizer, सब मैं डालती हूँ, आप लोग उनको बीच-बीच में दिखाती हूँ। जब जैसे बनाती हूँ उसको डालती हूँ। ये छोड़ के भी महीना में एक दिन जो मिक्स fertilizer यूज़ करती हूँ वही आज मैं डालूंगी। उससे पहले पौधा को अच्छा से देख लेना है, पुराना फूल पुराना पत्ता जो है सबको काट के गिरा देना है। जैसे देखिए ये वाला पुराना फूल हो गया था, इसको मैं काट के गिरा दी। और भी कहीं पर पुराना पत्ता पुराना फूल है तो सबको हटा दीजिए। जितना कटिंग करिएगा उतना ज़्यादा ब्रांच होगा, उतना ज़्यादा फूल आएगा। और एक चीज़ मैं डालती हूँ वो हो गया माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। पौधा को माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का बहुत ज़रूरत होता है। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में आपका आता है एग्रोमिन गोल्ड, बायोविटा एक, सीवीड fertilizer, कुछ भी है आप एक बार डालिए, महीना में एक बार डालना बहुत ज़रूरी। देखिए तो कटिंग करने का बाद कितना छोटा-छोटा नया-नया ब्रांच आ रहा है, सब में फूल खिलेगा तो पौधा पूरा फूल से भरा रहेगा।
फूल जैसे पुराना हो जाएगा वैसे उसको कटिंग कर दीजिए। देखिए ऑर्गेनिक fertilizer, ये देखिए वर्मी कंपोस्ट है, नीम खली है, सरसों खली है, बोन ड्रास है। ये है वर्मी कंपोस्ट 200 ग्राम के बराबर है, 100 ग्राम है नीम खली, 100 ग्राम है सरसों खली और 100 ग्राम है बोन डस्ट। ये जो मैं ली हूँ, मेरे पास छः प्लांट है, छः प्लांट के लिए सबको मिला के मैं दो दो मुट्ठी करके डालूंगी। पहले अच्छा से सबको मिला लेना है। मिला लेने का बाद आपको पौधा में इस्तेमाल करना है। उससे पहले पौधा को थोड़ा सा गुड़ाई कर लेना चाहिए। ये गुड़ाई कर लेने से इसका जो ऊपर वाला मिट्टी है नरम हो जाएगा। पहले मैं पानी डाल दी थी, आप लोग बाद में भी पानी डाल सकते हैं, जैसा आपका सुविधा लगेगा वैसे ही करिए। थोड़ा सा गुड़ाई कर दिए, अब दो दो मुट्ठी करके मैं डालूंगी। देखिए दो मुट्ठी। मेरे पास जो पौधा है वो थोड़ा सा बड़ा है, बारह इंची का पॉट में लगा हुआ है, इसलिए दो मुट्ठी डाल रही हूँ। अगर आपके पास पौधा छोटा है तो आप एक एक मुट्ठी करके डालिए, ये अपना अंदाज से कर लीजिएगा, जैसा पौधा है ऐसे fertilizer दीजिए। अगर थोड़ा सा ऑर्गेनिक fertilizer ज़्यादा हो जाएगा उसमें कोई नुकसान नहीं होता है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा हो जाता है तब जाके नुकसान करता है। तो ये अपना अंदाज से दीजिएगा। देखिए मैं सब में दो दो मुट्ठी करके देती हूँ। मेरे पास बहुत सारा प्लांट है, अगर आपके पास कम प्लांट है तो उसी का हिसाब से ही आप पूरा fertilizer को मिलाइएगा। fertilizer देने का बाद या fertilizer देने का पहले पानी डालने मत भूलिए। उस प्लांट बहुत नाजुक होता है, इसको थोड़ा सा अच्छा से केयर करने से सुंदर सुंदर फूल से हम लोग का गार्डन को भरा देता है। इतना सुंदर फूल देता है ना, मन एकदम खुश हो जाता है। तो इसलिए थोड़ा सा fertilizer को देखते रहिएगा कौन-कौन सा डालना है, तो ही आपका पौधा भी ज़्यादा फूल देगा। तो फ्रेंड्स आज तक के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं कुछ नया टॉपिक में। तब तक के लिए बाय बाय।